यूपी के mainpuri में डिम्पल के लिए akhilesh की महिला ब्रिगेड चुनाव प्रचार में ताकत लगा दी है। यह महिला विधायक घर घर जाकर प्रचार में जुटी हैं। बता दें, पूर्व मुख्यमंत्री रक्षा मंत्री रहे मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद mainpuri में उपचुनाव हो रहा है, जहां भाजपा ने रघुराज शाक्य को चुनाव में उतारा है। लड़ाई दिलचस्प हो चुकी है। समाजवादी पार्टी ने मुलायम सिंह की बहू dimple yadav को प्रत्याशी बनाया है। वहीं कांग्रेस और बहुजन समाज पार्टी ने अपने प्रत्याशी नहीं उतारे हैं। ऐसे में डिम्पल के पक्ष में akhilesh की महिला ब्रिगेड टीम प्रचार प्रसार में जगह-जगह जुट गई है, जिसमें जौनपुर के मछली शहर की विधायक डॉक्टर रागिनी सोनकर व मड़ियाहूं की सुषमा पटेल भी शामिल हैं। विधानसभा में महिलाओं के मुद्दे पर बोलने से के बाद सोशल मीडिया पर चर्चा में आई पेशे से चिकित्सक डॉक्टर रागिनी चुनाव प्रसार में जुटी हुई हैं। वह गांव-गांव नुक्कड़ सभा करके वोट की अपील कर रही हैं। जसवंत नगर करहल विधानसभा में चुनाव प्रचार में महिलाओं के बीच पहुंच रही हैं। डॉक्टर रागिनी का कहना है कि डिम्पल भाभी अच्छे मतों से चुनाव जीत रही हैं। वहीं समाजवादी पार्टी से मड़ियाहूं से प्रत्याशी रही मुगरा बादशाहपुर की पूर्व विधायक सुषमा पटेल भी mainpuri पहुंच चुकी हैं। वह भी जगह-जगह dimple yadav के साथ चुनाव प्रचार में जुटी हुई हैं। इन विधायकों का कहना है कि mainpuri से डिम्पल काफ़ी अच्छे मतों से चुनाव जीतेंगी, लेकिन फिलहाल अब यह देखना है कि पाँच दिसंबर को वोटिंग के बाद ही पता चलेगा कि जनता ने किसे।